एक बार जोर से भारत माता का जैकारा लगाएंगे सारे जने पूरे दिल से मुठ्थी बंद करके हाथ उपर करके जोर से बोलेंगे भारत मता की इनकलोड इनकलोड बंदे बंदे हर्याना के कोने कोने से आई हुए मेरे भाईयों बेहनों मताओं बुजर्गों बच्चों आप सब लोगों को अपने भाई अपने बेटे का नमशकार सब को मेरा प्रणाम सबसे पहले तो मैं उन तीन सो से ज़्यादा शहीदों को नमन करता हूँ अभी हमने उनको यहाँ पे श्रधांजली दी लेकिन पूरे देश की तरफ से उन तीन सो लोगों की शहादत को नमन करता हूँ जिनों ने किसानों के लिए संघर्श करते करते खुशी खुशी अपनी जान गवा दी अब हमारी जिम्मेदारी है पूरे देश की जिम्मेदारी है आपकी जिम्मेदारी है मेरी जिम्मेदारी है उनकी शहादत बेकार नहीं होनी चाहिए अब अन्त तक लड़ना है लड़ोगे अन्त तक लड़ना है उनके शहादत बेकार नहीं होने चीए अभी पता चला कल रोतक में इन्होंने किसानों पे लाठी चार्ज कर दिया ये बड़ी गलत बात है जिस देश के अंदर किसानों का सम्मान नहीं है वो देश कभी प्रगती नहीं कर सकता किसानों का साथ देना चाहिए सरकारों को कि किसानों के ओपर लाठी चार्ज करना चाहिए हम कड़ी निंदा करते हैं इसकी और आज पूरे हर्याना में बता रहे हैं किसानों ने चक्का जान कर रखा है हम किसानों के इस संघर्ष का समर्थन करते हैं मैं अभी जब आया मेरे को भी काफी टाइम लग गया कई जगे से मेरे को घूम के आना पड़ा लेकिन मेरे को कोई तकलीफ नहीं है अभी मेरे को पता चला है कई सारी बसे हैं कई सारे लोग जो आज यहां सबाह में आना चाहते थे वो जगे जगे चक्का जाम में फसे हुए है मैं उनसे माफी माँगना चाहता हूँ कि हमें अब ये सभा शुरू करनी पड़ी नहीं तो कई लोग जो ग्यारा विजे के आके बैठे हैं उनको भी वापस जाना था मैं तो आज आपी के लिए आया था आप कहते तो पूरा दिन भी रुक जाता उनके लिए लेकिन मेरे को पता चला कि कुछ लोग अब जाने लग गए तो मुझे लगा कि आप से बातचीत करते हैं उन लोगों से मैं माफी चाहता हूँ जो लोग जाम में फसे हुए और अभी पहुँचने में समर्थ हैं दोस्तों जब से जब केंदर सरकार ने तीनों काले कानून पास करे पूरे देश के किसान दुखी हो गए पूरे देश के अबी थोड़े दिन पहले में पंजाब हो के आया पंजाब में भी किसान महापंचायत करी पंजाब के किसानों का धन्यवाद करके आया आज मैं हर्याना में आया हूँ हर्याना के किसानों का धन्यवाद करने के लिए कि पंजाब और हर्याना के किसानों ने नित्रित्व करके इस पूरे किसानों के संगर्ष का नित्रित्व किया और देश के सारे किसानों की आवाज बुलंद किया आप लोगों ने इन तीनो कानून काले कानूनों के खिलाफ सारा देश आपके साथ है ये मीडिया वाले दिखाएं ना दिखाएं चिंता मत करना कोई कुछ भी कहें चिंता मत करना मैं तो आम आदमी से जुड़ा हुआ हूँ सारा देश आपके साथ है सारे देश के किसान आपके साथ है हो सकता है गुजरात का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए हो सकता है कमिलाडू का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए हो सकता है असाम का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए पर ये मत सोचना कि वो किसान आपके साथ नहीं है रोज सवेरे इस देश का हर किसान दिल्ली के बॉर्डर के उपर बैठे वे किसान के लिए प्रार्थना करता है दुआ करता है कि हमारे संगर्श में हमारा ये संगर्श सफ़ा लोना चाहिए सारे देश का किसान अपने साथ है सारे देश का किसान आपके साथ है दो और जब से ये संगर्श शुरूआ है पहले दिन से पहले दिन से मजबूती के साथ हर कदम से कदम मिला के आम आदमी पार्टी, अर्विन केजरी वाल और मेरी दिल्ली सरकार किसानों का साथ दे रही है कदम से कदम मिला के हम लोगों ने साथ दिया है मेरे को याद है जब किसानों ने पंजाब और हर्याना के किसानों ने दिल्ली की तरफ कूच करा था दिल्ली बॉर्डर की तरफ आ रहे थे तो हर्याना सरकार ने जगे जगे आसु गैस के गोले छोड़े जगे जगे बेरियर लगा दिये उनके उपर लाठी चार्ज करा लेकिन हमारे किसानों की हिम्मत देखो सरकारों के बुल्डोजर पार करते हुए आसु गैस के गोले पार करते हुए इनके लाठी चार्ज पार करते हुए हमारे किसान दिल्ली बॉर्डर के ऊपर पह worried तब केंदर में बैठी BJP सरकार ने एक शडेंत्र रचा केंदर सरकार ने शडेंत्र बनाया चलो इन किसानों को आने दो दिल्ली जब ये दिल्ली पहुँचेंगे तो केंदर सरकार ने दिल्ली के नौ बड़े बड़े स्टेडियम नौ बड़े बड़े स्टेडियम उन्होंने सोचा इनको जेल बना देते हैं और जैसे ये किसान दिल्ली में पहुचेंगे इन सारे किसानों को उठाके स्टेडियम में बंद कर देंगे फिर बैठे रहना वही स्टेडियम में बैठके करते रहना अपना संघर्ष ये केंदर सरकार ने शड्यंत्र रचा और भाई साब अपनी किस्मत अच्छी थी कानून में लिखा था किस्टेडियम को जेल बनाने की पावर दिल्ली के मुख्य मंत्री किया कानून में लिखा था किस्टेडियम को जेल बनाने की पावर दिल्ली के मुख्य मंत्री किया तो केंदर सरकार ने फाइल बेजी मेरे पास और भाई साथ फोन पे फोन फोन पे फोन आने लगे इतना pressure डाला इन्होंने केंदरवालों ने इतना pressure डाला कि यह जेल बना दो जेल बनाना बहुत जरूरी है law and order problem हो जाएगी दमकी भी दी उन्होंने मेरे को तुम्हारी पावर खतम कर देंगे ये कर देंगे वो कर देंगे पर भाई सब मैं नहीं माना मैंने फाइल रिजेक्ट कर दी उनकी मैंने फाइल पे लिख दिया कि किसानों का अंदोलन सही है किसानों की मांगे जाए जाए किसानों की मांगे तुरेंट मानी जाएं और दिल्ली पुलिस का ये प्रस्ताव कि दिल्ली के स्टेडियम जेल बनाये जाएं ये प्रस्ताव खारिज किया जाता है और मैंने फाइल उनकी वापस भेज़ दी भाई साहिब इतना नाराज हुए यह इतना नराज हुए मैंते सो इतना गुस्ता हुए। आग बभुला हो गए केंदर सरकार बीजेपी वाले। फिर मैंने अपने सारे विधायकों को बोला, अपने सारे सानसदों को कि बाुडर पे जाओ! किसान बैठे हैं उनकी जाके सेवा करो आम आदमी की तरह आम आदमी की तरह जाना टोपी बेहन के मत जाना जंडा लेके मत जाना केजरीवाल का नाम मत लेना आम आदमी पार्टी का नाम मत लेना अपने को राजनीती नहीं करनी बॉर्डर पे जाओ किसानों की सेवा करो हमने लंगर लगवाए दिल्ली सरकार की तरफ से पानी का इंतिजाम करा तोईलेट का इंतिजाम करा एक दिन कुछ किसान भाई आए मेरे पास बोले जी वहाँ पे सिगनल कमजोर है घर पे बात नहीं हो पाती गाओं में बात नहीं हो पाती हमने सरकार की तरफ से वहाँ पे वाई फाई का भी फ्री वाई फाई का इंतिजाम कर दिया वहाँ पे बॉर्डर के उपर जो हम कर सकते थे हमारे हाथ में था सब कुछ करा जी और जिस दिन राकेश ٹिकेट भाई साथ वो हादसा हुआ जिस दिन राकेश टिकेट 28 तारीald थी 48 या 29 जन्वरी की शाम थी मैंने टीवी खोला, मैंने देखा राकेश टिकेट भाई साथ उनकी आखों में आसु है वो टीवी पे रो रहे थे मेरे से रा नी गया पहले संजे सिंग जी को मैंने कहा संजे सिंग ने उनको फोन करा फिर मैंने रहकेश्टी कह जी को फोन करा मेरी उनसे फोन पे सीधी बात हुई मैंने रहकेश्टी कह जी को कहा मैंने का भाई साब आप दिल कमजोर करोगे तो फिर कुछ नहीं बचेगा आप अपना दिल ठाड़ा करो आप अपना दिल कंजोर मत करो हम सारे आपके साथ है सारा देश आपके साथ है बताओ आपको क्या चाहिए बोले जी योगी सरकार ने हमारी बिजली बंद कर दी योगी सरकार ने हमारा पानी बंद कर दिया जूगी सरकार ने हमारे टॉइलेट बन कर दिये मैंने का चिनता मत करो एक घंटा दे ओ, एक घंटे के अंदर आपके लिए मैं बिजवाता हूं दिल्ली से एक गंते के अंदर हमने जनरेटर बिजवा दिये बिजली का इंतिजाम कर दिया तॉयलेट का इंतिजाम कर दिया पानी का इंतिजाम कर दिया सारा इंतिजाम कर दिया और मुझे बड़ी खुशी है कि आज भी किसान अंदोलन चार महीने के बाद जिंदा है अभी भी वो कुछ नहीं कर पाए इसी वज़े से वो इतने परिशान हो रहे हैं मिर से इसी वज़े से इतने नराज हो रहे हैं और अब वो संसद के अंदर एक बिल लेके आए है केजरिवाल को सजा देने के लिए बहुत बड़ा खामिया जाब हुगता है हमने किसान अंदोलन का समर्थन करने के लिए वो अब हमें सजा दे रहे है वो एक कानून लेके आए कानून पास कर दिया संसद ने कि दिल्ली के अंदर चुनी हुई सरकार चुने हुए मुख्य मंतरी की कोई पावर नहीं होगी सारी पावर लेफ्टिनेंट गवर्नर की भाई साब इसलिए आजादी की लडाई लड़ी थी क्या आजादी की लड़ाई लड़ी थी कि देश आजाद होएगा जनता की ताकत होएगी जनता वोट डालेगी वोट डालके अपनी सरकार चुनेगी सरकार जनता के लिए काम करेगी अरे ये कैसा कानून कि जिस सरकार को जनता ने सत्तर में से 62 सीट देई सत्तर में से एक बारी 66 सीट देई उस सरकार की कोई पावर नहीं और तुमारे लेफटिनेंट गवर्नर की सारी पावर संसद के अंदर जब ये बिल पे चर्चा हो रही थी सुशील गुपता जी वहीं बैठे थे संसद में बीजेपी के एक एक संसद ने खड़े हो के बोना केजरी वाल ने किसानों का समर्थन किया था इसलिए केजरी वाल को सजा दे रहे हैं हम लोग सुन ले ना आप यूट्यूब के उपर सोशल मीडिया पे सुन ले ना इनके बीजेपी वालों के भाशन BJP वाले संसद में खुले आम बोल रहे थे चैलिंज कर रहे थे कि दिल्ली के मुख्य मंतरी ने किसानों का समर्थन क्यों करा इसलिए केजरी वाल को ये सजा दी जा रही है मैं उनको कहना चाहता हूँ हमारे तीन सो किसान भाईयों ने शहादत दे दी अपनी जान दे दी इस किसान अंदोलन के लिए अगर केजरिवाल की जान भी चली जाए आपकी किसी सजा से नहीं डरते हम लोग आज ये जो किसान अंदोलन है हर भारत वासी का फर्ज है हर देश भक्त का फर्जे जो कहता है मैं भारत से प्यार करता हूँ उसका फर्जे कि किसान अंदोलन का साथ दे जो आदमी किसान अंदोलन के साथ है वो देश भक्त है और जो आदमी किसान अंदोलन के खिलाफ है वो गद्दार है वो देश का गद्दार है इस किसान अंदोलन को सफल बनाने के लिए केजरीवाल को जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी आज मैं इस मंच से आप लोगों को कहना चाहता हूँ मैं हर कुर्बानी देने के लिए तयार हूँ अभी परसो मैं सुशील गुपताजी से मेरी फोन पे बात हो रही थी इन्होंने बताया जी गाओं गाओं में जा रहे हैं इसकी तयारिया जिस महापंचायत की तयारी करने के लिए बोले जी गाओं गाओं के अंदर किसी पार्टी के नेता को नहीं घुसने दे रहे और जब आम आदमी पार्टी वाले जाते हैं तो लोग बुला बुला के अपने घर में उनको दूद पिलाते है जिन गाओं के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं का घुसना मना है जिन इलाकों के अंदर दूसरी पार्टी के नेताओं को दोड़ा दोड़ा के भगाया जा रहा है वहाँ पे आज आम आदमी पार्टी के कारेकरता को इज़त बक्षी जा रही है पूरे देश के अंदर आज सब लोग एक ही बात कह रहे है कि आम आदमी पार्टी किसानों की पार्टी है अगर किसानों का कोई भला सोचता है तो आम आदमी पार्टी सोचती है मेरे लिए ये सबसे खुशी की बात है मेरे लिए ये बड़े सम्मान की बात है इससे बड़ा मेरे को और मेडल नहीं चाहिए हम लोग राजनीती में आये थे जनता की सेवा करने के लिए हम लोग राजनीती में आए हैं देश की सेवा करने के लिए छे साल हो गई दिल्ली में सरकार चलाते हुए छे साल में आप लोग भी जानते हो कि खूब काम की हैं दिल्ली के अंदर स्कूल बनवाए हैं, अस्पताल बनवाए हैं दिल्ली में बिजली मुफ्तोरी है पानी मुफ्तोरा है महिलाओं की बसों का में किराया नहीं लगता अगर महिला बस में सफर करें उसका किराया नहीं लगता खुब सड़के बन रही हैं खुब विकास हो रहा है दिल्ली के अंदर आप तो जाते रहते हो दिल्ली आपको पता होगा और इन छे साल में जब हम लोग दिल्ली का विकास कर रहे थे बीजेपी वाले हर छे साथ मिने में कुछ ना कुछ अड़ंगाड आके हमारी शक्तियां छीनते रहते हैं शक्तियां चीनते रहे बीजेपी वालों को कहना चाहता हूं तुम्हारे पास तो खूब शक्तियां हो गई अब बीजेपी तो इस देश की सबसे शक्तिशाली पाटी है केंदर में भी उनकी सरकार कितने सारे राज्यों में भी उनकी सरकार इतनी सारी शक्तियां होने के बावजूद केजरिवाल ने दिल्ली में इतने स्कूल बनवा दिये बीजेपी ने पूरे देश में मिलके एक स्कूल नी बनवाया एक कालिज नी बनवाया एक अस्पताल नी बनवाया बताता जी बनवाये हो तो आप इतने जने आरे हो पुरे अर्याना के कोने कोने से आपके जिले में आपके गाओं में आपके महले में कोई स्कूल बनवाये हो इन्होंने बंद जरूर करा दिये कई स्कूल बंद करा दिये इन्होंने गलत नहीं कह रहा है वाई साथ एक स्कूल फिर भी इन से एक स्कूल नी बना, एक अस्पताल नी बना, एक कालेज नी बना. मैं इनको कहना चाहता हूं BJP वालों को स्कूल और अस्पताल बनाने के लिए, जंता की सेवा करने के लिए शक्तियों की जरूरत नहीं होती, नियत की जरूरत होती है. तुम्हारे पास शक्तियां तो बहुत है, तुम्हारी नियत खराब है, केजरिवाल के पास शक्तियां नहीं है, हमारी नियत साफ है, तुम्हारी जितनी मर्जी शक्तियां छीन लो, ये इस दिल्ली के अंदर स्कूल बने थे और बनते रहेंगे, दिल्ली के अंदर अस्पिताल बने थे और बनते रहेंगे, जितना काम ये बीजेपी के केंद्र सरकार और इनकी सारी सरकारे मिलके पांच साल में जितना काम नहीं कर पाई, बाईस आप चैलेंज करता हूं, अकेले हम लोगों ने, हमारी सरकार ने दिल्ली के अंदर करके दिखा दिया, उतना काम, आप पूरे देश में कहीं चले जाओ, तमिलाडू चले जाओ, केरला चले जाओ, आंदरपरदेश चले जाओ, साउथ इंडिया चले जाओ, किसी भी आदमी को पकड़ के पूछ लो, बाई सब दिल्ली में केजरी वाल है, उसने कुछ काम करा, किसी से पूछ लो, बताएगा, हाँ जी, स्कूल तो ठीक कर दिये, कहेगा की नहीं कहेगा, आप कहीं चले जाओ, पूरवी बारत में, नागलेंड चले जाओ, तृपरा चले जाओ, बंगाल चले जाओ, भीयार चले i Cuz? आप जिम्मू कश्मीर चले जाओ, पूछो भाई साब केजरी वाल ने कुछ काम करेगा, और अवा जी बिज़ली फ्री कर दी उस ने, आप गुझ्रात चले जाओ, पूछो केजरी वान ने कुछ काम करा, बोला जी, पानी ठीक कर दिया, स्कूल ठीक कर दिया, स्पताल और आप पूरे देश में कहीं चले जाओ और पूछो बीजेपी ने कुछ करा पांच साल में कहिंगे जी उन्होंने किसान बरबाद कर दिये व्यपारी बरबाद कर दिये यूथ परबाद कर दिया, युवा परबाद कर दिये सब को परबाद करने के सिवा भाई साब इतने सारे आदिमी बैठें अगर बीजेपी ने एक काम कराओ पांच साल में इतनी शक्तियां इतने एक काम कराओ मिरे को बता दे ना जी कोई एक काम कराओ पान साल में कोई एक काम इन्होंने करा है तो भाई साब आ इनके पास शक्तियां तो बहुत है नियत खराव है इन 75 साल में इस देश पे दो ही पार्टियों ने राज करा बीजेपी और कॉंग्रेस दो ही पार्टियों ने राज करा है 75 साल में आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में स्कूल ठीक हो सकते हैं तो 75 साल में बीजेपी और कॉंग्रेस वालों बताओ 75 साल में तुमने क्यों नहीं किये आज देश की जनता पूछेगी कि अगर पांच साल के अंदर दिल्ली में बिजली 24 गंटे हो सकती है फ्री मिल सकती है बिजली 22 साथ दिल्ली में हर आदमी की बिजली फ्री कर दी 24 गंटे कर दी दिल्ली में अगर बिजली फ्री हो सकती है 24 गंटे हो सकती है तो बीजेपी वालो, कॉंग्रेस वालो बताओ तुमने 75 साल में क्यों नहीं करी दिल्ली के जनता पूछेगी इन से सवाल पूछेगी इनको जवाब देने पड़ेंगे और ये सारे जने मिलके ये सारे पार्टी वाले मिलके मेरे पीछे क्यों पड़े हैं ये सारे जने मिलके मेरे पीछे इसलिए पड़े हैं ये कहते हैं केजरी वाल भी हमारे जैसा हो जाए है इन्होंने 75 साल में सारे नेता उन्हें सारी पार्टी वालोंने मिलके केवल अपने घर भरे हैं अपने घर भरने के सिवा कुछ नहीं करा अगर मैं भी सत्ता में आने के बाद बदल जाता आज भी आपके सामने वो ही केजरीवाल खड़ा है जो दस साल पहले केजरीवाल था इतना सा भी नहीं बदला मैं उतनी इमानदारी के साथ काम कर रहे हैं जो पहले काम करते थे ये सारी पार्टियां चाहती है केजरी वाल भी हमारे जैसा हो जाए ये चाहती है मैं भी अपना घर भी भरू थोड़ा मैं कमा हूँ थोड़ा इनको कमा के दूँ तो ये मेरी शक्तियां नहीं चीनते तो ये मेरे मेरे खिलाफ नहीं होते आज ये सारे मेरे खिलाफ इसलिये हैं क्योंकि मैं इनके जैसा नहीं बना आज भी मैं देश की सिवा कर रहा हूं जनता की सिवा कर रहा हूं भाई सब छोटे बच्चे होते थे हम मास्टर पढ़ाया करता था कि दुनिया में तीन किसम के देश होते हैं विक्सित देश डवलप्ड कंट्री जो अमीर देश होते हैं विकास शील देश डवलपिंग कंट्री और ए विक्सित देश जो देश विक्सित नहीं है तो बच्चपन में पढ़ा करते थे भारत विकास शील देश है तो मास्टर से पूछते थे जी हमारा देश विकास शील है तो ये विक्सित कब बनेगा ये अमीर देशों की कैटेगरी में कब आएगा तो मास्टर कहता था पांच दस साल में आ जाएगा बाइज अब चालिस साल तो हो गए सारी पार्टियां आली सारी पार्टियां चले गई आज भी जो बात मास्टर मेरे को पढ़ाता था अब मेरे बेटे को पढ़ाता है आज भी मेरे बेटे को कहते हैं भारत विकास शील देश है कब होगा विक्सित पांच साथ सा ऐसे यूं नहीं होने वाला इन पार्टियों के भरोसे नहीं होने वाला दोस्तों मेरी जिन्दिगी का तो एक ही सपना है अपने जीते जी भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाना है दिल्ली बदल के दिखा दी पांच साल में पांच साल पहले दिल्ली का बुरा हाल था आज दिल्ली की जनता इतनी खुश है और इतना प्यार करती है पिछली बार 67 सीट दी थी इस बार 62 सीट दी है दिल्ली बदल के दिखाई है अब मैंने तो बगवान से मेरी सेटिंग है जी बगवान से मैंने सेटिंग कर रखी है कि इस प्रिठ्वी से मेरे को तब तक मौत नहीं आएगी जब मैं अपने भारत को दुनिया का नंबर वन देश जब तक मैं ना देख लो और यहां जितने किसान भाई आये हैं उन सारे किसान भाईयों को मैं कहना चाहता हूँ थाड़े रहना, चिंता ना करना, दिल्ले में थारा छोरा बैठा है सीम अंत तक, चाहे कोई कीमत चुकानी पड़े अंत तक किसान अंदोलन का साथ देंगे और दोस्तों मेरा दिल कहता है समय लग जाए लेकिन किसानों की मांगों के सामने, किसान अंदोलन के सामने बीजेपी को जुकना पड़ेगा, केंदर सरकार को जुकना पड़ेगा, इनका घरूर खतम होगा भरत मता की